दो अक्टूबर स्पीच महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री के बारे में। दो अक्टूबर देश के लिए राष्ट्रीय महत्व का है, क्योंकि इस दिन दो महान नेताओं का जन्म भारतीय भूमि पर हुआ था। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अहम भूमिका निभाने वाले महात्मा गांधी और स्वतंत्र भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री। गांधी जी का जन्मदिन दो अक्टूबर भारत में गांधी जयंती के रूप में मनाया जाता है। यह एक राष्ट्रीय अवकाश है और दुनिया भर में अहिंसा के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। लाल बहादुर शास्त्री महात्मा गांधी के अनुयायी होने के साथ साथ उनका जन्मदिन भी साझा करते हैं। गांधी जी ने भारत को स्वतंत्रता दिलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वहीं लाल बहादुर शास्त्री ने आज़ाद भारत को प्रगति की ओर अग्रसर किया। गांधी जी और शास्त्री जी दोनों ही महान आंतरिक शक्ति, विनम्र और सहनशील व्यक्ति थे। गांधी जी ने गरीबी को कम करने, महिलाओं के अधिकारों का विस्तार करने, अस्पृश्यता को समाप्त करने और स्वराज प्राप्त करने के लिए देशव्यापी अभियान का नेतृत्व किया। लाल बहादुर शास्त्री जी ने दूध उत्पादन बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय अभियान श्वेत क्रांति को बढ़ावा दिया। शास्त्री जी ने भारत में खाद्य उत्पादन बढ़ाने के लिए हरित क्रांति को भी बढ़ावा दिया। गांधी जी ने नारा दिया, करो या मरो। इस नारे ने भारत को आज़ादी के संघर्ष के लिए नई प्रेरणा दी। शास्त्री जी ने जय जवान जय किसान का नारा दिया, जिसने सैनिकों को सीमा पर और किसानों को भुखमरी से देश को बचाने के लिए प्रेरित किया। महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री के विचार एक समय के नहीं, एक युग के भी नहीं, अपितु अनंत काल के लिए मानवता का उद्धार करने के लिए हैं। दो अक्टूबर के दिन हमें इन दो महान नेताओं को श्रद्धांजलि अर्पित करनी चाहिए, जो अभी भी लाखों लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत हैं। अगर आपको यह दो अक्टूबर स्पीच अंग्रेजी में चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए।